हेलो गाइज मिना नाम है वतसल और आप देख रहे हैं भी एस्टेक तो इस वीडियो में मैं अन्बॉक्सिंग और मीनी रिव्यू करने जा रहा हूँ शाओमी के लेटेस्ट एंड़ुड वन स्मार्टफोन मी एत्री का शाओमी मी एत्री इंडिया में 13000 रुपी की प्राइस पर लाँच हुआ है और यह काफी कंपैलिंग पैकेज है तो चलिए देख लेते हैं पहले इसके बॉक्स में आपको क्या क्या मिल जाता है तो सबसे उपर आपको मिलता है एक और बॉक्स उसके अंदर आपको मिल जाएगा सिमिजेक्टर टूल और एक टीप्यू केस अभी जादा अच्छी क्वालिटी का नहीं है जैसा कि शाओमी के प्रीवेस फोन से में भी आपको देखने को मिलता था क्यूंकि यह कुछ टाइम के बाद फोन से लूज हो जाता है और इसके अंदर फोन हिलता रहता है जो कि काफी अनॉइंग है तो आपको इतनी नया केस इसके अच्छा है देखने में इसके आपको B-rolls भी आगे देखने को मिलने वाले है इसमें आपको Rainbow Finish भी मिल जाती है और इसका जो Back है और Front है दोनों में ही आप Corning Gorilla Glass 5 की Protection मिल जाती है और साथी साथ आपको Camera Lens में भी Same Protection मिलती है तो इसके साथ जो Charger आता है वो है 10 Watts का जबकि इ जाता है 6.08 इंचिस का जो की काफी स्मॉला डिस्प्ले है एस कंपरेड तो जो भी रिसेंटली फोंस आ रहे है 6.4 6.5 इंचिस के डिस्प्ले के साथ इसमें आपको Super AMOLED डिस्प्ले मिल जाता है लेकिन इसका जो Resolution है वह सिर्फ HD प्लस मतलब Full HD डिस्प्ले आपको इसमें इसमें मिलता है और बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें आपको मिल जाएगा Snapdragon 665 जो की Mi A2 के 660 से तो इंप्रूवड है लेकिन आपको Redmi Note 7 Pro में 675 मिल जाता है जो की उससे तो यह डाउंग्रेड है अब इसके बात चलते हैं इसके स्टोरेज इस पर तो आपको 464 और 6128 80 GB options इसमें मिल जाते हैं जो इसकी RAM है वो आपकी LPDDR 4X RAM है जो की काफी फास्टर रह मानी जाती है और जो इसके स्टोरेज है वो भी UFS 2.1 है तो इसके जो एप्लोडिन टाइम होंगे वो काफी कम होंगे और जो data transfer speeds होंगी वो जादा होंगी अब बात कर लेते हैं इसके cameras की तो इसमें आपको अगें साल का सबसे जादा hyped और famous sensor मिल जाता है जो कि Sony IMX 586 sensor जो कि आपको तेरह जार रुपय में पहली बार मिल रहा है इसका जो पर्टर है वो है F1.79 और यह काफी जादा अच्छी low light photographs भी खीच पाएगा इसमें आपको 4K 30fps तक की वीडियो का support मिल sensor जिसमें आपको ultrawide shots कीचने को मिल जाएंगे तो जो इसका 3rd camera है वो है 2 megapixel का depth sensor फ्रंटर में आपको मिल जाएंगे 32 megapixel का selfie camera जो कि आपको Redmi Y3 में भी मिलता है तो वो ही सेम camera sensor आपको इसमें मिल रहा है अब जुसकी battery है वो भी आपको मिल जाती है काफी बढ़िया 4030 mh3 और इसमें आपको fast charging को औलको चार्ज 3 का support मिलता है मतलब 18 watt fast charging का support मिलता है लेकिन ज जो की काफी reasonable price है तो उस पर जाकर आप इसको खरिक सकते हैं तो बात कर लेते हैं main phone की और मेरे experience की मैंने इस phone को around 1.5 वीक्स यूज कर लिया है और I think अब मैं इसका एक review दे सकता हूं आपको तो उसकी display quality है वो काफी अच्छी है इसमें जो AMOLED display के colors है वो आपको काफी अच् नहीं है अब जल्दी से कर लेते हैं इसका physical overview तो आपको top पर मिल जाएगा IR blaster 3.5 mm headphone jack और secondary microphone राइट साइड पर आपको मिल जाएगे volume buttons और power button और जो इसकी sides हैं वो plastic से बनी है इसमें आपको aluminium finish मिल जाती है और जो उसकी body है वो तो glass की है ही bottom पर आपको मिल जाएगे speaker grill और main microphone grill और type c port और left में आपको मिल जाएगी sim tray अभी आपका hybrid slot है इसमें आपको dedicated micro sd card slot नहीं मिलता है तो आपको अपना एक sim lose करना पड़ेगा अगर आपको इसमें memory card use करना है तो अब बात कर लेते हैं इसके software की तो इसमें आपको stock android मिल जाता है जो कि pure vanilla stock android है मतलब इसमें आपक से वो काफी जादा भढ़िया था बिल्कुल smooth animations जिसकी आपको मिलती है even इसमें आपका जो processor है वो इतना powerful नहीं है लेकिन फिर भी जो इसकी performance है वो काफी जादा अच्छी है day to day life में और अगर आप इसको gaming के लिए लेना चाहरे है इस पर PUBG खेलना चाहरे है तो इस phone से दूर रही है क्योंकि इसमें आपको stable 30 frames भी नहीं मिलने वाले हैं प्री इंस्टाल इसमें आपको Android 5 मिल जाता है और 16 September को मैं इसमें voiceover कर रहा हूं और इसमें आपको security patch है वो आपको September 5 का मिल चुका है और इसमें already खरीदने के बाद दो बार update आ चुके हैं around 100 MB के लेकिन इसमें आ आप मोड जैसे बहुत सारे ऐसे features हैं जो कि custom skins पर अच्छे मिलते हैं वो आपको इसमें नहीं मिल पाएंगे अब बात करते हैं इसके fingerprint scanner की तो आपको मिल जाता है display के नीचे और जो कि speed में काफी fast है लेकिन इसमें around 1 second का animation delay है तो इसकी वाज़े से थोड़ा slow feel होता है लेकि मैंने आपको वीडियो में पहले भी बताया है अब इसकी जो quality है वो मैं आपको एक next video में बताऊंगा जिसमें मैं इसका camera 1 plus 7 से compare करने वाला हूं तो आपको एक अच्छा idea मिल जागा कि दोनों ही camera कैसे आपको perform करते हैं जब आम उनको compare करेंगे क्योंकि दोनों ही phone में आपक जो कि इसको around 1 hour 30 minutes में charge कर देता था जो कि काफी decent है इस price range में इस phone के लिए तो guys इतना ही था इस quick review में अगर आपको वीडियो पसंद आई और informative लगी है तो इस वीडियो को like कर दीजिए share कर दीजिए और subscribe कर दीजिए मेरे channel को और bell icon को भी दबा दीजिए latest videos के updates पाने के मिलता हूँ अपनी next video में